तो फ्रेंड्स, हमारे यहाँ कभी कभी रोटियाँ बच जाती है और हमें समझ में नहीं आता है कि हमें उसका क्या करना है। तो चलिए आज इन्हीं bachi Hui rotiyon se एक लाजवाब सा डिश बनाकर तैयार करेंगे और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि ये डिश bachi Hui rotiyon se बना है। तो hello everyone, welcome back to my channel mom's kitchen by Nishi. कैसे हैं आप लोग? I hope सभी अच्छे ही होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो इस डिश के लिए हमें bachi Hui रोटियाँ लगेंगी। तो मैंने दो रोटी बची हुई थी जिसे मैंने ले लिया है। अब हमें क्या करना है, अब इन रोटियों को हमें हम कट कर लेंगे। हमें पतले पतले स्ट्राइप्स काट लेने हैं इनके। पतले पतले स्ट्राइप्स कट कर लेंगे हम और इसे फिर और इसे हम बनाएँगे तो पता ही नहीं चलेगा ये डिश कि हमने इसे रोटियों से बनाया है। तो देखिए इसके पतले पतले स्ट्राइप्स हमें कट कर लेने हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो देखिए मैंने इस, इस स्ट्राइप्स काट लिए हैं। अब एक बाउल लेंगे, उसमें हम अपनी रोटियों को जो स्ट्राइप्स काटा था वो उसमें डाल देंगे। अब हम इसमें वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे और थोड़ी सी रेड चिली पाउडर भी डालेंगे और थोड़ी सी हल्दी पाउडर भी डालेंगे। इस ये मैं कलर के लिए डाल रही हूँ, आप चाहो तो यहाँ फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा लिक्विड ही नहीं रखना है, बस इसी तरह से रखना है। अब हम गैस पर एक कढ़ाई चढ़ा देंगे और उसमें ऑयल डाल देंगे। ऑयल हमारी गर्म हो चुकी है। अब हमने जो रोटियों के स्ट्राइप्स काटे थे उन्हें एक एक करके डाल देंगे और इसे अच्छे तरह से फ्राई कर लेंगे। और याद रहे गैस की फ्लेम हमें लो नहीं रखनी है, हाई ही रखनी है। इससे हमारी ये जो स्ट्राइप्स हैं ना बहुत ही करारे और कुरकुरे बनेंगे। ये देखिए हमारे कर स्ट्राइप्स बनकर बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। अब हमें कुछ वेजिटेबल्स लगेंगे। मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च और प्याज और लहसुन लिया है। आप चाहे तो यहाँ पे अपने पसंद के और भी वेजिटेबल्स ले सकते हैं, जैसे बीन्स ले सकते हैं, कैरेट ले सकते हैं। अब हम अपने प्याज को लंबे लंबे ही काटना है। प्याज हमारे कट रहे हैं। आप चाहे तो इसमें टमाटर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम, हम इसमें सॉस भी ऐड करेंगे, इसके लिए हम टमाटर नहीं डालेंगे। प्याज हमने कट कर लिया। अब उसी लंबे लंबे टुकड़ों में हम अपने कैप्सिकम को भी कट कर लेंगे। और ये डिश इतनी अच्छी लगेगी कि आपके बच्चे क्या बड़े भी इसे मांग मांग कर खाएँगे और बता ही नहीं पाएँगे कि ये डिश हमने रोटियों से बनाई है। अब हमने कुछ लहसुन के टुकड़े लिए हैं, उसे भी हम कूट लेंगे। आप चाहे तो कट करके भी डाल सकते हैं। और कुछ धनिया की पत्ती, वो गार्निशिंग के लिए। धनिया तो हर चीज़ में जाता ही है, जिससे हमारे हर डिश की टेस्ट दोगुनी हो जाती है। तो धनिया भी हम कट करके रख लेते हैं। चलिए अब हम उसी कढ़ाई को फिर से गैस पे चढ़ा देंगे और गर्म कर लेंगे और उसमें दो टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे। हमें ज़्यादा ऑयल का यूज़ नहीं करना है यहाँ पे। ऑयल हमारी गर्म हो चुकी है। हमने जो लहसुन को क्रश किया था वो हम इसमें डालेंगे और उसे गोल्डन होने तक भून लेंगे। उसके बाद हम अपने इसमें प्याज ऐड कर देंगे। प्याज के बाद हम अपना शिमला मिर्च भी इसमें ऐड कर देंगे और दोनों को थोड़ी देर तक भूनेंगे। और हमें अपनी गैस की फ्लेम को हाई ही रखनी है, लो फ्लेम में नहीं भूनना है।
हमारी प्याज और ये पक चुकी है, अब हम इसमें सॉस डालेंगे। हम इसमें टोमेटो केचप ऐड कर रहे हैं, वो भी दो चम्मच के लगभग। उसके बाद हम इसमें शेजवान चटनी डाल रहे हैं, वो वन टेबल स्पून डाल रहे हैं। आप अपने हिसाब से सॉस की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं तो बच्चों के लिए बना रही हूँ, इसलिए थोड़ी चिली सॉस कम ही डाल रही हूँ। और आप यहाँ पे चिली सॉस भी डाल सकते हैं, रेड चिली सॉस या ग्रीन चिली सॉस भी डाल सकते हैं। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा सोया सॉस भी ऐड करेंगे और विनेगर भी डालेंगे। हमने विनेगर डाल दिया, इसके बाद हम इसमें सोया सॉस भी डालेंगे थोड़ा सा और इन सबको अच्छी तरह से भून लेंगे। हमारी सब्जियों को हमें ओवर कुक नहीं करना है, हमें इन इन सब की क्रंचीनेस बनी रहे इतना ही भूनना है। सोया सॉस भी डाल दिया हमने। अब इन सबको डाल के बस एक मिनट तक भूनेंगे और अपने जो वो है ना नमक ऐड करेंगे और कॉर्नफ्लोर का पानी भी इसमें डालेंगे थोड़ा सा और अपने जो हमने काट के रखे थे वो भी डाल देंगे इसमें रोटी और थोड़ा सा तिल डालेंगे और हरी धनिया से गार्निश कर देंगे। हमारा बनकर रेडी हो चुका है रोटी का मंचूरियन, ये देखिए। और जब हम बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हम इसमें ऊपर से थोड़ा सा चीज़ से गार्निश कर देंगे, जिससे ये देखने में और भी अच्छा लगे। और ये सही माने तो ये डिश इतनी ही अच्छी बनी थी कि मैं बता नहीं सकती। मेरे बच्चे तो बहुत खुश होकर इसे खाए हैं। अगर आप भी इसे बनाना चाहते हो तो ज़रूर बनाएँ और कोई बता नहीं सकता कि आपने इसे रोटियों से बनाया है। तो चलिए अब आपको आज का मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें।